आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे मार्च 23 को स्टॉक मार्केट में क्या हुआ। लाठी लेकर भालू आया छम छम छम। अब लाठी में कितना दम है? थोड़ा कम दम रह गया है। आज Reliance इंडस्ट्रीज में क्या हुआ, Future Group के स्टॉक्स में क्या हुआ और साथ साथ में मेटल सेक्टर ने काफी तेजी दिखाई है, उसके बारे में व्याख्या की जाएगी। Future Group की डील क्या हो पाएगी, पूरा विश्लेषण करेंगे इस video के माध्यम। सबसे पहले कारण आज के मार्केट थोड़ा डल था। TataSteel और सेल मेटल सेक्टर ने थोड़ा सा संभालने की कोशिश की। मेटल सेक्टर संभालने का मतलब एफआईआई की बाइंग शुरू हो गई है। अगर आज का मार्केट का भाव देखें तो देखिए मॉर्निंग में पॉजिटिव खुला, जैसा क्लू था एसजीएक्स Nifty का, बट फिर उसके बाद में ये कंटिन्यूअसली एक चैनल में ड्रिफ्ट डाउन होता रहा। तो ये अच्छी बात नहीं है बुल्स के लिए। करीब 70 पॉइंट गिरा है यहां पर, 21 स्टॉक बढ़े हैं और वहीं 29 स्टॉक में गिरावट आई है। अगर हम गिरने वाले स्टॉक में देखें तो बैंक सेक्टर्स काफी ज्यादा गिरा हुआ था और कंजम्पशन थीम ब्रिटानिया करीब 2%। यहां पर बढ़ने वाले में TataSteel ने काफी अच्छा काम किया है, जो कि काबिल तारीफ है। अगर TataSteel का इंडिविजुअल स्टॉक देखा जाए यहां पर तो देखिए करंटली मेटल सेक्टर एक शाइनिंग स्टार बन के आ रहा है। जिस तरह से मेटल सेक्टर ने आज कारोबार किया है, TataSteel करीब दो दशमलव दो तीन प्रतिशत बढ़ा है, सेल करीब तीन दशमलव छह प्रतिशत। सेल का तो रीजन भी है, सेल का डिविडेंड आया है ढाई रुपए का। अगर आपने अभी तक नहीं खरीदा तो डिविडेंड के लिए आप अभी भी खरीद सकते हैं इसको, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा, डिविडेंड फ्री में मिल जाएगा आपको यहां से। अब अगर हम बात करें आगे की कि क्या होगी आगे की रणनीति इन स्टॉक्स में, तो देखिए दोनों स्टील स्टॉक्स बहुत अच्छे हैं, एफआईआई की बाइंग शुरू हो गई है, इनमें लग रहा है। दूसरा स्टॉक अगर हम बात करें बैंकिंग सेक्टर, आज काफी नेगेटिव व्यू था बैंकिंग सेक्टर में और ट्रेडर्स फेवरेट स्टॉक्स भी आज नेगेटिव व्यू में चल रहे थे। यहां पर देखिए आईसीआईसीआई बैंक ऑलमोस्ट फ्लैट बंद हुआ है। ये शुरुआत में पॉजिटिव दिखा और वहां से फिर गिरना शुरू हुआ। यहीं पर अगर हम एचडीएफसी की बात करें तो उसने तो 1% की गिरावट दिखाई है, उसमें तो फॉल और भी ज्यादा स्टीप था। देखिए State Bank of India, State Bank of India भी करीब करीब 0.6% गिरा हुआ है यहां पर। तो ये अच्छी बात नहीं है, बैंकिंग सेक्टर यहां पर नीचे गिर रहे हैं, इस तरह से मार्केट नहीं चल पाएगा ऊपर अगर बैंकिंग सेक्टर यहां पे हेल्प नहीं करेंगे। इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है, यूएस और यूके दोनों में काफी महंगाई बढ़ रही है, 5 से 10%। जब से यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ है तेल 100 रुपए के ऊपर चल रहा है। लग रहा था एक बार कि बियर फेज में आ जाएगा, बट फिर से ये इसने ब्रेकआउट दिखा दिया है 100 रुपए के ऊपर। आज 114 रुपए चल रहा है क्रूड ऑयल। तो यहां ये थोड़ा सा समस्या संभाल कर सकता है मार्केट में। अगर डाउ जोन की बात करें तो 0.7% गिरा हुआ है 34,562 के आसपास डाउ जोन। दो की एस्पेक्ट आपको समझने हैं, यूरोपियन यूनियन के बॉन्ड की वैल्यू बढ़ रही है, साथ साथ में यूएस के बॉन्ड की वैल्यू बढ़ रही है, इसका मतलब इंक्लूडिंग यूके। तो यहां पर बॉन्ड वैल्यू बढ़ने का मतलब स्टॉक मार्केट से पैसा निकलेगा और बॉन्ड की तरफ को जाएगा। तो ये एक पॉजिटिव है बॉन्ड्स के लिए, बट स्टॉक मार्केट के लिए थोड़ा नेगेटिव व्यू बन सकता है, सावधानी से काम कीजिएगा।
Reliance इंडस्ट्रीज और Future Group के स्टॉक्स की आज बात करें तो Reliance इंडस्ट्रीज का स्टॉक आज करीब 0.3 परसेंट के आसपास बढ़कर कारोबार किया। मॉर्निंग में एक अच्छा बंप दिखाया था इसने, डील के चलते हुए इसको पॉजिटिव न्यूज की तरह से देखा जा रहा है। अगर यही चीज हम Future Group के स्टॉक में देखें तो आज अच्छा काम हुआ है, काफी बढ़िया। कई दिनों से बहुत अच्छी गिरावट चल रही थी, आज Future Retail करीब अपर सर्किट चल गया था दो घंटे के बाद ही, और देखिए शाम तक चलता रहा अपर सर्किट, डेढ़ करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं। यही चीज अगर फ्यूचर कंज्यूमर की देखी जाए तो ये पंद्रह प्रतिशत ऊपर चढ़ा है। ध्यान रखिए रेशियो के बेसिस पर फ्यूचर कंज्यूमर वर्स्ट स्टॉक है, फिर भी सबसे ज्यादा चढ़ा हुआ है। और फ्यूचर सप्लाई चेन इन दोनों की बीस परसेंट की लिमिट थी, तो ये सोलह प्रतिशत के आसपास ऊपर चढ़कर इसने कारोबार किया है अपना यहां पर। अगर इसको फ्यूचर सप्लाई चेन को आप डेली के बेसिस पर देखें तो डेली में इसने देखिए यहां तक अभी जो गिरावट शुरू हुई पैंसठ से अभी भी वहां पर नहीं पहुंचा, बट आज का वॉल्यूम यहां पर क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि काफी हैवी बाइंग हो रही है for accumulating share for the deal voting right. तो ये इक्विवेलेंट आपको वोटिंग राइट मिलेंगे सबके लिए। फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन और Future Retail दोनों हमारे पास है, इन दोनों में अभी भी हमारे अकाउंट में लॉसेज है लाखों रुपए का। तो ये कोई घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि हमें मालूम है यहां पर डील का चैलेंज रहेगा और अभी इतनी आसानी से डील कंप्लीट नहीं होगी। देखिए बैंक एनपीए की वजह से यहां पर काफी तकड़ी सेलिंग की है Future Retail और फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन जो प्लेज थे शेयर यहां पर। वोटिंग के लिए 20 तारीख को वोटिंग है, अप्रैल 20 को, और यहां पर जो आजकल खरीदारी चल रही है डिलीवरी के बेसिस पर as per trading circle information सारी की सारे Reliance के खेमे जितने भाव पर मिल रहा है खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये यहां से एक अच्छी पोजीशन बनेगी उनको डील के लिए, वोटिंग अप्रूवल के लिए। तो काफी बड़ी ह्यूज क्वांटिटी में डिलीवरी चल रही है with the help of Reliance group और जो उनके स्पेसिफिक ऑपरेटर्स हैं। हमने स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, आज पहले पर, हमने जितना भी परचेज किया हुआ था कल तक का परचेज किया हुआ है, आज कोई परचेज नहीं किया है हमने, ना Future Retail ना फिर फ्यूचर लाइफस्टाइल, आज जीरो परचेज था हमारा। सुप्रीम कोर्ट का डेट एक अगस्त और यहां पर एनसीएलटी का मेन अपडेट है as per trading circle information, CCI का डिसीजन अपहोल्ड किया जा रहा है एनसीएलटी के द्वारा। ऑफिशियल न्यूज आएगी तब कंफर्मेशन होगा, बट जिसकी वजह से आज स्टॉक काफी तेजी रहे हैं और कल भी उम्मीद लगेगी कि अपर सर्किट ही लगेगा Future Retail और फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन में। बॉन्ड की स्टेबिलिटी वाज की पार्ट, जो हम डेली बता रहे थे अपने वीडियो में भी कि बॉन्ड चौवन और अट्ठावन के बीच में ट्रेड कर रहा है, छप्पन से प्लस माइनस टू जा रहा है, जो कि एक स्टेबल पार्ट है। दो परसेंट गिरना बॉन्ड का कंपेयर टू तैंतीस परसेंट स्टॉक का, ये स्टॉक की सप्लाई को दिखलाता था। जब सप्लाई खत्म हो जाएगी तो स्टॉक फिर से ऊपर चलने लगेगा। आज अगर डॉलर का भाव देखें तो कल छिहत्तर रुपए के आसपास था, आज छिहत्तर रुपए पचास पैसे है। तो आज यहां पर काफी तकड़ी गिरावट आई है डॉलर में। एफआईआई की सेलिंग आज बंद हुई है, यहां पर चार सौ इक्यासी करोड़ की बाइंग करी है तेईस मार्च को एफआईआई ने, वहीं डीआई ने आज सेलिंग शुरू कर दी है। तो ये थोड़ा सा अच्छा नहीं है, weak hand might get squeeze, थोड़ा सावधानी के काम कीजिएगा। क्या Nifty यहां से ऊपर जाएगा फर्दर? अगर नीचे जाएगा तो क्या होंगे सपोर्ट, और अगर ये ऊपर चलने लगा तो क्या होंगे रेजिस्टेंस लेवल, ये सारी चीजें आपको टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से बता सकते हैं। आइए जरा चलकर Nifty का ही टेक्निकल एनालिसिस देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम Nifty की बात करें, आज पॉइंट फोर परसेंट के आसपास गिरा है। अगर इसको आर्ली चार्ट पर देखा जाए तो आर्ली चार्ट पर इसने हर कैंडल जो बनती रही है वो रेड कैंडल बनती रही है। यहां पर कहीं पर भी किसी ने भी शॉर्ट किया होगा अगर आर्ली चार्ट के कैंडल के बेसिस पर, तो आज काफी चोखा मुनाफा हुआ होगा। हमने अपना इसका जो लेवल बताया था जहां पर रेजिस्टेंस था, वहीं से इसने एक काफी अच्छा कारोबार करने की कोशिश की है। तो देखिए हमेशा आपको ऊपर नहीं बनता है, एकदम सही लेवल नहीं पता लगता है। हमने करीब सत्रह हज़ार चार सौ छियानवे, सत्रह हज़ार पाँच सौ का बताया था और सत्रह हज़ार चार सौ पचास से इसने यू टर्न लेना शुरू किया है। यहां से अगर किसी ने भी शॉर्ट करना शुरू किया होगा तो काफी अच्छा करीब दो सौ पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। अब ये माइनर रेजिस्टेंस जो है इसका, इसको थोड़ा नीचे करने का समय आ गया है। जो आज का ओपनिंग था उस पर लगा रहे हैं सत्रह हज़ार चार सौ के आसपास और मेजर रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार पांच सौ के आसपास रहेगा। सपोर्ट इसकी थोड़ी नीचे हो जाएगी अब हमारे हिसाब से। कल के लिए जो सपोर्ट रहेगी वो ये डबल बॉटम जो है कैंडल के, वो है सत्रह हज़ार एक सौ सोलह के आसपास। तो कल की ट्रेडिंग रेंज हो गई सत्रह हज़ार चार सौ से लेकर सत्रह हज़ार एक सौ सोलह, और अगर एक सौ सोलह टूटता है तो फिर ये सत्रह हज़ार तक जाने की कोशिश करेगा, जो कि एक मेजर सपोर्ट रहेगा कल की ट्रेडिंग के लिए। आज अगर सुपर ट्रेंड को देखें तो सुपर ट्रेंड अभी भी बाय सिग्नल जनरेट किया हुआ है, बट रेड कैंडल बनना थोड़ा सा चैलेंज है। आरएसआई का लेवल पचपन जो इसको यहां पर एक न्यूट्रल जोन बनाएगा। अगर हम बात करें यहां पर बुलिंजर बैंड, तो बैंड की वजह से आज बैंड के ऊपर तक जाने की कोशिश की है, ऑलमोस्ट ये फिल हो चुका है, अब ज्यादा इसमें दमखम नहीं बचा है। अगर सुपर ट्रेंड को देखें तो सोलह हज़ार सात सौ का लेवल एक सपोर्ट बंद की तरह से काम करेगा। आइए जरा चलकर Option चेन का डाटा देखते हैं। ये वीकली एक्सपायरी का Option चेन का डाटा है। अगर इसमें देखिए सबसे ज्यादा सपोर्ट कहां पर है, तो देखिए सबसे नीचे की तरफ को जो सपोर्ट है सत्रह हज़ार का सपोर्ट लग रहा है। यहां पर सत्रह हज़ार पर करीब करीब आपके चौहत्तर हजार ओपन इंटरेस्ट खुले हुए हैं यहां पर पुट के। और यही चीज अगर रेजिस्टेंस की देखें तो सत्रह हज़ार पांच सौ पर करीब करीब एक लाख अड़सठ हजार का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो ये एक अच्छा बात है। पुट कॉल रेशियो भी यहां पर पुट के अगेंस्ट है, कॉल्स के फेवर में, इसका मतलब मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव रहने की कोशिश करेगा। तो जो ये तो हुआ बड़ा रेंज का। अब माइनर रेंज की अगर हम बात करें तो तीनों लेवल पर एक लाख है यहां पर, तो सत्रह हज़ार तीन सौ शॉर्ट टर्म के लिए एक रेजिस्टेंस बन गया है यहां पर। कल के लिए trading range as per option chain analysis सत्रह हज़ार से लेकर सत्रह हज़ार तीन सौ तक रहेगी। आप चाहें कल एक्सपायरी भी है तो इस रेंज के माध्यम से आप अपनी ट्रेडिंग प्लान बना सकते हैं। Margin calls might get triggered, smart players ने ऑलरेडी पैसा निकाल चुके हैं। Option चेन के माध्यम से आपको दो लेवल बता दिए, सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार तीन सौ के बीच। एसजीएक्स Nifty अभी भी इस रेंज के अंदर ही है, सत्रह हज़ार दो सौ पचास के आसपास ट्रेड कर रहा है। कल के लिए इंटरनेशनल मार्केट थोड़ा नेगेटिव व्यू है, कोरोना केसेस बढ़ते जा रहे हैं, चाइना में, यूरोप में थोड़ा चैलेंज आ रहा है और यूक्रेन के युद्ध ऑलमोस्ट एक महीना हो गया है और अभी तक कोई वहां पर समझौता की बात नहीं आ रही है। हमारी क्या पोजीशन है हमारे Nifty के पेड मेंबर्स को मालूम है। अगर चाहें तो सिक्सटी डे चैलेंज हमारे साथ जुड़ सकते हैं टू नाइनटी नाइन का एडवांस पैकेज के साथ में। Please consult your financial advisor. Training के लिए मेल ड्रॉप करें। जय हिंद।